नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Guruji ka school में। तो दोस्तों, आज हम लेकर आए हैं आपके लिए 12 सितंबर 2021 की Current Affairs, जो आपको आपके आसपास हो रही घटनाओं से अवगत कराएगा। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक ज़रूर करें और साथ ही साथ इसे अन्य लोगों को शेयर करें। तो दोस्तों, ये हमारे आज के प्रश्न। प्रश्न संख्या एक, किस राज्य में कोरोना वायरस का जायजा लेने के लिए सेरो प्रेवलेंस अध्ययन किया जाएगा? तो इसका सही उत्तर है केरल। केरल में लोगों के बीच कोरोना वायरस के प्रसार का जायजा लेने के लिए राज्य सरकार एक सेरो प्रेवलेंस अध्ययन कर रही है। अध्ययन बच्चों सहित विभिन्न आयु समूह के बीच कोविड सेरोपॉजिटिविटी दर को समझने में मदद करेगा। प्रश्न संख्या दो, ग्यारह सितंबर को वर्ल्ड ट्रेड सेंटर आतंकवादी हमले की कौन सी बरसी मनाई गई है? तो इसका सही उत्तर है बीसवीं। ग्यारह सितंबर 2021 को संयुक्त राज्य अमेरिका पर सबसे भीषण हमले की बीसवीं बरसी मनाई गई है। हमलों को आतंकवादी समूह अलकायदा ने अंजाम दिया था। प्रश्न संख्या तीन, किस राज्य में नुआखाई पर्व मनाया जाता है? तो इसका सही उत्तर है ओडिशा। ओडिशा में नुआखाई राज्य का एक महत्वपूर्ण कृषि उत्सव 11 सितंबर 2021 को मनाया गया। प्रथा के अनुसार लोग अपने स्वयं के उपभोग से पहले देवताओं को फसल के नए अनाज चढ़ाते हैं। प्रश्न संख्या चार, किसके द्वारा चंपारण सत्याग्रह एक्सप्रेस को झंडी दिखाई गई है? तो इसका सही उत्तर है दर्शन जरदोश। रेल मंत्री दर्शन जरदोश ने 10 सितंबर 2021 को नई दिल्ली से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए चंपारण सत्याग्रह एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाई है। प्रश्न संख्या पाँच, राष्ट्रपति द्वारा किस राज्य में राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय के भवन की आधारशिला रखी गई है? तो इसका सही उत्तर है उत्तर प्रदेश। भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने 11 सितंबर 2021 को उत्तर प्रदेश के प्रयागराज का दौरा किया। इस दौरान उन्होंने उत्तर प्रदेश राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय और इलाहाबाद उच्च न्यायालय के नए भवन परिसर की आधारशिला रखी है। प्रश्न संख्या छह, प्रवासियों के संरक्षक का कौन सा सम्मेलन आयोजित किया जाएगा? तो इसका सही उत्तर है चौथा। प्रवासियों के संरक्षकों का चौथा सम्मेलन 10 सितंबर 2021 को आयोजित किया गया था। यह उत्प्रवास अधिनियम उन्नीस सौ तिरासी के अधिनियम की तारीख के साथ मेल खाता था। प्रश्न संख्या सात, किस देश द्वारा अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन में प्रतिभागिता की जाएगी? तो इसका सही उत्तर है जर्मनी। जर्मन ने गठबंधन समझौते की पुष्टि के बाद अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन को विलय के दस्तावेज सौंप दिए हैं। अब 124 सदस्य हैं। गठबंधन का उद्देश्य प्राथमिक उद्देश्य जीवाश्म ईंधन पर निर्भरता को कम करने के लिए सौर ऊर्जा की कुशल खपत के लिए काम करना है।
प्रश्न संख्या आठ, राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही उत्तर है सरदार इकबाल सिंह लालपुरा। सरदार इकबाल सिंह लालपुरा ने राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष के रूप में कार्यभार संभाला है। लालपुरा वर्तमान में कई सामाजिक संगठनों के सदस्य के रूप में कार्यरत हैं और उन्होंने चौदह महत्वपूर्ण पुस्तकें भी लिखी हैं।
प्रश्न संख्या नौ, अटल इनोवेशन मिशन किसकी सहायता से प्रारंभ किया जाएगा? तो इसका सही उत्तर है इसरो। अटल इनोवेशन मिशन नीति आयोग ने इसरो और सीबीएसई के सहयोग से देश भर के सभी स्कूली छात्रों के लिए एटीएल स्पेस चैलेंज 2021 को सफलतापूर्वक लॉन्च किया है। चैलेंज देश भर के सभी स्कूली छात्रों और शिक्षकों के लिए तैयार किया गया है। प्रश्न संख्या दस, किस राज्य सरकार द्वारा कवि और स्वतंत्रता सेनानी सुब्रमण्यम भारती की पुण्यतिथि के अवसर पर महाकवि दिवस मनाया जाएगा? तो इसका सही उत्तर है तमिलनाडु। तमिलनाडु सरकार 11 सितंबर को कवि और स्वतंत्रता सेनानी सुब्रमण्यम भारती की पुण्यतिथि को महाकवि दिवस के रूप में मनाएगी। शताब्दी के उपलक्ष्य में अगले एक वर्ष तक भारथियार मेमोरियल हाउस में साप्ताहिक कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। प्रश्न संख्या ग्यारह, नया टीवी चैनल संसद को किसके द्वारा लॉन्च किया जाएगा? तो इसका सही उत्तर है नरेंद्र मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 15 सितंबर 2021 को लोकसभा टीवी को मिलाकर एक नया चैनल संसद टीवी का लॉन्च करेंगे। प्रश्न संख्या बारह, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री द्वारा इस्तीफा दिया गया है? तो इसका सही उत्तर है गुजरात। गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपाणी ने 11 सितंबर 2021 को बिना कोई कारण बताए अचानक इस्तीफा दे दिया है। रूपाणी इस्तीफा देने वाले भाजपा के तीसरे मुख्यमंत्री हैं। प्रश्न संख्या तेरह, भारत के कितने शिक्षकों को वैश्विक शिक्षक पुरस्कार 2021 के लिए चुना गया है? तो इसका सही उत्तर है दो। बिहार के भागलपुर के गणित शिक्षक सत्यम मिश्रा और हैदराबाद के सामाजिक अध्ययन, अंग्रेजी और गणित की शिक्षिका मेघना मुसुनूरी ने एक मिलियन डॉलर के वैश्विक शिक्षक पुरस्कार 2021 के लिए शीर्ष पचास शॉर्ट लिस्टों में जगह बनाई है। प्रश्न संख्या चौदह, किस देश द्वारा आपदा प्रतिरोधी बुनियाद ढांचे की दिशा में भारत का सहयोग किया जाएगा? तो इसका सही उत्तर है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया की विदेशी मंत्री मारिस पाइने ने आपदा प्रतिरोधी बुनियादी ढांचे की दिशा में भारत के पहल में 10 मिलियन डॉलर का योगदान देने की घोषणा की है। प्रश्न संख्या पंद्रह, राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय द्वारा जारी की गई और औद्योगिक उत्पाद सूचकांक में कितने प्रतिशत वृद्धि दर्ज की गई है? तो इसका सही उत्तर है ग्यारह पॉइंट पाँच प्रतिशत। राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय द्वारा जारी की गई औद्योगिक उत्पाद सूचकांक के आंकड़ों के अनुसार जुलाई 2021 में भारत का औद्योगिक उत्पादन 11.5 प्रतिशत बढ़ा है। दोस्तों, आज के प्रश्नों की श्रृंखला हमारी यहीं समाप्त होती है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक ज़रूर करें, साथ ही साथ इसे अन्य लोगों को शेयर भी करें। धन्यवाद।